नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। भूख और तंगहाली से जूझते पाकिस्तानियों को भगवान राम और उनके बेटे लव की याद आ रही है। वो लव को अपने शहर लाहौर का संस्थापक बता रहे हैं। पाकिस्तानियों के अचानक हुए इस हृदय परिवर्तन ने कई लोगों को अचरज में डाल दिया है और ये परिवर्तन क्यों है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में आने वाला शहर लाहौर सन उन्नीस में भारत पाकिस्तान के बीच बंटवारा हुआ और ये शहर पाक की सीमा में चला गया, लेकिन कई भारतीयों का इस शहर से गहरा नाता रहा है। अब अगर हम आपको ये बताएं कि भगवान राम के बेटों लव और कुश का भी पाकिस्तान से एक गहरा नाता है तो आपको पहले तो यकीन नहीं होगा, मगर ये सच है। पाकिस्तान के लाहौर से भगवान राम के दोनों बेटों का करीबी नाता है। यह सच है कि पाकिस्तान के सबसे प्रमुख शहरों में से एक लाहौर भगवान राम के बेटे लव की नगरी रही है। इस शहर का प्राचीन इतिहास भारतीय संस्कृति से जुड़ता है। भारत में पहले भी इस तरह की बात कही जाती रही है, लेकिन क्या वाकई में लव कुश का संबंध पाकिस्तान के लाहौर के साथ है? जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। ऐसे में तब क्या हुआ जब पाकिस्तान के इस किले में मिला प्रभु श्री राम के बेटे लव कुश का शरीर? आज की इस वीडियो में रामायण का वो रहस्य हम आपको बताने वाले हैं जो ना तो किसी टेलीविज़न सीरियल में आपको देखने को मिला और ना ही यूट्यूब के किसी वीडियो में। आज वो रहस्य हम आपके सामने रखेंगे जो उन सभी लोगों के मुंह पर करारा तमाचा है जो ये कहते हैं कि रामायण केवल कल्पना मात्र है। आप सभी के मन में हमेशा एक सवाल आता होगा कि आखिर प्रभु श्री राम ने जल समाधि ली तो उसके बाद उनके बेटे लव कुश का क्या हुआ? आज की इस वीडियो में उसी रहस्य से पर्दा उठेगा और कई कट्टरपंथियों का मुंह बंद होने वाला है। वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन सबसे पहले प्रभु श्री राम के सच्चे भक्त अभी के अभी वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम ज़रूर लिखें। सवाल ये उठता है कि क्या पाकिस्तान में मौजूद लाहौर शहर प्रभु श्री राम के दोनों बेटे लव और कुश ने बसाया था? क्या प्राचीन काल में शहर का नाम लवपुर हुआ करता था? इस घटना की शुरुआत होती है सन 2013 राजस्थान के जयपुर शहर से। दशहरे का पावन पर्व था और उसी उपलक्ष्य में रामलीला का कार्यक्रम रखा गया था। साप्ताहिक इस कार्यक्रम में लोगों को बहुत अच्छी शिक्षा मिली, लेकिन जब इस रामलीला का अंत हुआ तो सभी लोग बहुत खुश थे। सभी जय श्री राम जय श्री राम के जयकारे लगा रहे थे, लेकिन वहां पर एक मुस्लिम शख्स खड़ा था जो बहुत ज़ोरों शोरों से हंस रहा था। उसका कहना था, रामायण केवल कल्पना मात्र है और ये तुम हिंदुओं की सोच का नतीजा है। उस रामलीला में जो प्रभु श्री राम का किरदार निभा रहे थे उनका नाम था नीरज शर्मा। जब नीरज ने देखा कि वो मुस्लिम शख्स सनातन धर्म का मजाक उड़ा रहा है, तब उन्होंने उस मुस्लिम शख्स से कहा कि अगले दस दिनों तक मैं तुम्हें एक ऐसा प्रमाण लाकर दूँगा जिससे तुम्हारे साथ साथ सभी कट्टरपंथियों के होश उड़ जाएँगे और पूरे संसार में ये बात प्रमाणित हो जाएगी कि रामायण कल्पना नहीं बल्कि एकदम सत्य है। नीरज जी ने चैलेंज तो दे दिया था, लेकिन अब उनके सर पर बहुत बड़ी चुनौती थी। आखिर वो सबूत कहाँ से जुटाएँ? वे मूल रूप से जयपुर के ही निवासी थे। तभी उन्हें जयपुर के अंदर ही एक ऐसे परिवार के बारे में पता चला जो प्रभु श्री राम के बेटे लव के 307वें वंशज थे। उनका नाम था महाराजा भवानी सिंह और वो आज भी जयपुर में ही निवास करते हैं। जब नीरज जी ने उनके साथ भेंट करी तो उन्हें सनातन धर्म के बारे में और भी कई बातें जानने को मिली, लेकिन एक ऐसा सच उन्हें जानने को मिला जिससे नीरज जी को झंझोड़ कर रख दिया। भवानी सिंह जी जो प्रभु श्री राम के बेटे लव के 307वें वंशज थे, उनका कहना था कि पाकिस्तान में जो लाहौर शहर है वो लव और कुश नहीं बसाया था और आज भी वहाँ पर एक ऐसा सबूत है जो अगर तुमने कट्टरपंथियों के सामने रख दिया तो उन्हें घुटनों के बल झुकना ही पड़ेगा और ये मानना ही पड़ेगा कि रामायण कल्पना नहीं बल्कि सत्य है। नीरज जी उस मुस्लिम शख्स के सामने श्रीलंका से सबूत लाकर रख सकते थे, क्योंकि श्रीलंका में रामायण से जुड़े हुए कई ऐसे स्थान हैं जहां पर कई घटनाक्रम हुए हैं, लेकिन वो उस मुस्लिम शख्स को ही दिखाना चाहते थे कि सनातन धर्म केवल भारत में नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी मौजूद है। लेकिन अब नीरज जी के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी कि आखिर लाहौर कैसे जाया जाए, क्योंकि मूल रूप से वो एक हिंदू थे और पाकिस्तान में हिंदुओं के ऊपर बहुत अत्याचार होते हैं। प्रभु श्री राम का नाम लेकर जैसे तैसे उन्होंने वीज़े का अरेंजमेंट किया और पाँच दिन के लिए वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए। लाहौर पुराने पंजाब की राजधानी है जो रावी नदी के दाहिने तट पर बसा हुआ है। ये बहुत प्राचीन नगर है और कराची के बाद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर लाहौर को ही माना जाता है। इसे पाकिस्तान का दिल कहते हैं क्योंकि शहर का इतिहास, संस्कृति और शिक्षा आज तक बहुत समृद्ध रही है। लेकिन इसके पीछे जब आप रामायण से जुड़ा हुआ कारण जानेंगे तो आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। हिंदू मान्यताओं के अनुसार वाल्मीकि रामायण से हमें पता चलता है कि श्री राम के जल समाधि लेने से पूर्व उन्होंने अपने पहले बेटे लव को उत्तर और कुश को दक्षिण कौशल का राज्य दिया था। दक्षिण कौशल में कुश ने कुशावती नामक नगरी बसाई थी और हिंदू मान्यताओं की माने तो लाहौर नगर का प्राचीन नाम लवपुर या लवपुरी था और इसे प्रभु श्री रामचंद्र के पुत्र लव ने बसाया था। जब नीरज जी लाहौर शहर पहुंचे तो वहां एक बहुत ही पुराना किला था। उस पुराने किले के अंदर लव का मंदिर बना हुआ था जो प्रभु श्री राम का पुत्र था। जिस समय पंजाब में सिखों का साम्राज्य था, कहते हैं इस मंदिर का निर्माण उसी समय हुआ था। लेकिन हाल फिलहाल में नीरज जी ने देखा कि ये मंदिर खाली पड़ा है। वहाँ पर सभी मुस्लिम होने के कारण कोई भी उस मंदिर को देखने करने वाला नहीं था। लेकिन इस किले के एक निश्चित स्थान पर उन्होंने वो देखा जिसे देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वहाँ पर आज भी लव की समाधि बनी हुई थी। वहीं पर उन्हें शत्रुंजय का एक अभिलेख भी मिला जिस पर साफ साफ लिखा हुआ था कि लवपुर या लाहौर आज से पहले लवपुरी के नाम से जाना जाता था। प्रिय दर्शकों, वास्तव में अपने इतिहास को इतना करीब से देखकर नीरज जी को बहुत ही भाग्यशाली महसूस हो रहा था। उन्होंने उस पूरे किले की वीडियोग्राफी करी, जहां पर ऐसे कई सबूत थे जो रामायण के साथ जुड़े हुए थे, जो ये शक को यकीन में बदल रहे थे कि सचमुच में पाकिस्तान के लाहौर शहर को प्रभु श्री राम के पुत्र लव ने ही बसाया था। नीरज जी ने उस पूरे स्थान की वीडियोग्राफी करी और सबूत लेकर अपने साथ पुनः भारत आ गए। और जब सबूत उस मुस्लिम कट्टरपंथी शख्स को दिखाए तो उसकी आंखों में भी आंसू आ गए, क्योंकि उसका ऐसा मानना था कि पाकिस्तान एक इस्लामिक देश है, वहाँ पर केवल इस्लाम धर्म ही चलता है। लेकिन जब उसने देखा कि वहाँ पर सनातन धर्म का डंका कई हज़ारों सालों से बज रहा है तो वो भी घुटने के बल गिर गया और नीरज जी से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगा। साथ ही दोस्तों, आपके मन में एक और सवाल जरूर जन्म ले रहा होगा कि लव के बारे में तो हमें सारी जानकारी प्राप्त हो गई, लेकिन कुश, जिसे दक्षिण कौशल का साम्राज्य दिया गया था, कुश ने आखिर अपने साम्राज्य का विस्तार कैसे किया? ये सुनने में आता है कि लव ने लाहौर शहर की स्थापना करी, लेकिन कुश ने जिस कुशावती नगर की स्थापना की वो छत्तीसगढ़ राज्य के बिलासपुर जिले में मौजूद है। कुश ने अपना राज्य पूर्व की तरफ से चारों ओर फैलाया और आज थाईलैंड के जो राजा हैं वो भी इसी राजवंश के वंशज हैं। शायद इन्हीं कुछ कारणों से थाईलैंड के राजा को आज भी राम की उपाधि देने की प्रथा यथावत है। लेकिन आपको बता दें कि दुर्जय नामक एक असुर के साथ युद्ध करते करते कुश की मृत्यु हो गई और कुश का वंश आज जयपुर के भवानी सिंह के रूप में 307वें वंशज के तौर पर आज भी जिंदा है। बात अगर माता सीता की करें तो भगवान श्री राम द्वारा त्यागे जाने के बाद देवी सीता ने अपना जीवन ऋषि वाल्मीकि के आश्रम में ही बिताया, जो कि हाल फिलहाल में वर्तमान में कानपुर शहर से 17 किलोमीटर की दूरी पर बैठूर गांव में मौजूद है। लव कुश की जन्मस्थली भी यही कही जाती है। माना जाता है कि इसी स्थान पर रामायण ग्रंथ की रचना भी हुई थी। इसी आश्रम के आसपास एक हिंडन नाम की नदी बहती है, जिसका पानी गंगा की तरह पवित्र है। इस आश्रम में माता सीता का एक मंदिर भी मौजूद है और यहीं पर माता सीता की रसोई भी बनी हुई है। ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर जो बर्तन मौजूद हैं उन्हें का इस्तेमाल माता सीता खाना बनाने के लिए किया करती थी। सीता रसोई के साथ ही यहाँ पर एक कुआं भी है, जिसे लेकर यहाँ कहा जाता है कि माता सीता इसका उपयोग पानी के लिए किया करती थी। साथ ही यहाँ पर एक पेड़ भी मौजूद है, जिसके नीचे बैठकर लव और कुश ऋषि वाल्मीकि से शिक्षा प्राप्त किया करते थे। भगवान राम ने जब अश्वमेध यज्ञ कराया था तो कोई भी राजा श्री राम के घोड़े को पकड़ने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। रामायण में हमें उल्लेख मिलता है कि जब वो घोड़ा बिठूर गांव पहुंचा तो लव कुश ने उस घोड़े को बांध लिया।
जब प्रभु श्री राम की ओर से उस घोड़े को छुड़ाने के लिए हनुमान जी आए तो लव कुश ने उन्हें भी परास्त करके बंधक बना लिया और ये स्थल आज भी बिठूर गांव में बना हुआ है, जहां पर हनुमान जी और लक्ष्मण जी को लव और कुश के माध्यम से कैद किया गया था। कहते हैं इसी स्थान पर माता सीता पाताल में समाहित हो गई थी। यानी कि दोस्तों, भारत के कोने कोने से हमें रामायण के और सनातन संस्कृति के सबूत देखने को मिलते रहे हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग ये बात नहीं मानते कि रामायण सत्य है। आज की जानकारी उन सभी लोगों के मुंह पर एक करारा तमाचा है जो रामायण को कल्पना मात्र कहते हैं। अभी आप भी ये वीडियो उन लोगों के साथ शेयर करिएगा जिन्हें रामायण के बारे में ध्यान नहीं है, जो अपने ही धर्म को नहीं समझते और रामायण को एक कोरी कल्पना समझते हैं। रामायण जिसके हजार साल बीत गए हैं, जिसके पात्रों को लेकर हमारे मन में आज भी उत्सुकता भरी रहती है कि इसमें कितनी सच्चाई है और कितना काल्पनिक। हमारे मन में हमेशा यही बात आती है कि किताबों में लिखी ये एक कहानी है जिसके बारे में किसी को नहीं पता। लेकिन हमने आपको आज कुछ ऐसे प्रमाण बताए हैं जिन पर आप विश्वास कर सकते हैं। आज की वीडियो काफ़ी रहस्यों से भरी थी। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी और आप भी यकीन कर पा रहे होंगे कि रामायण एक काल्पनिक कथा नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो कुछ और सबूतों के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी, कुछ ऐसी जगहों के बारे में बताना चाहूँगी जो ये साबित करते हैं कि रामायण सच में घटित एक घटना थी, काल्पनिक कथा नहीं थी। लेपाक्षी मंदिर आंध्र प्रदेश। सीता हरण के दौरान रावण से युद्ध करते हुए जटायु की मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद वो आकाश से इसी जगह गिरे थे जहां पर अब ये मंदिर है। दिवुरम्पोला श्रीलंका। ये वो जगह है जहां पर रावण वध के बाद माता सीता ने अग्नि परीक्षा दी थी। आज वहां एक पेड़ है जिसके नीचे माँ ने अग्नि परीक्षा दी थी। द्रोणागिरी पर्वत उत्तराखंड। ये वो पर्वत है जहाँ पर संजीवनी बूटी है। लक्ष्मण जी को मूर्छित हुए देखकर हनुमान जी जब संजीवनी बूटी लेने के लिए गए थे, पर पता ना होने के कारण वो पूरा का पूरा पर्वत ही उठा लाए थे, जिसे बाद में रखाए थे। जहाँ से हनुमान जी ने वो पर्वत तोड़ा था, आज भी वो निशान वहाँ पर मौजूद हैं। पंचवटी बिहार। ये नासिक में स्थित है। ये वो जगह है जहाँ पर वनवास के समय राम, सीता और लक्ष्मण रुके थे। यहीं पर लक्ष्मण जी ने शूर्पणखा की नाक काटी थी। सो प्रिय दर्शकों, ऐसे और भी बहुत सारे सबूत हैं जो ये साबित करते हैं कि रामायण एक सत्य घटना है। ऐसे में क्या विचार है आपका रामायण के बारे में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।